Hello friends, good morning. स्वागत है आप सबका SARA_HOME_SCIENCE_EDUCATION में। आज हम पढ़ेंगे nutrition और nutrition की आज सेकंड क्लास है, दूसरी क्लास है। आज का जो टॉपिक है वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे आज। और एक बात आप लोगों से कहना है, आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हो तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर कर दो भाई, अपने अपने ग्रुप में। आप लोग, आप सब जितने भी लोग मेरे वीडियो देखते हो, जो मेरे रेगुलर स्टूडेंट है, उनसे ज़्यादा रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है कि वो अपने ग्रुप में ज़रूर वीडियो को शेयर करें। कितनी अच्छी क्लास मिल रही है आप लोगों को, सारे डाउट क्लियर हो रहे हैं, तो इसका लाभ सबको मिलना चाहिए। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग अपने ग्रुप में ज़रूर इस वीडियो को भेजें। अब आ जाते हैं हम अपने टॉपिक पर। कल की जो क्लास थी उसको हमने देख लिया कि डाइट क्या होता है और पोषक तत्व कितने प्रकार के हैं, कितने पोषक तत्व हैं, उनसे हमें कितनी कैलोरी मिलती है, कैसे कितना परसेंट उनका हम यूज करते हैं अपने भोजन में। यहाँ सबसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और हाँ, एक बात और आप लोगों से बतानी है कि जो ये संडे आने वाला संडे जो है, इस संडे को आपको मिक्स क्वेश्चन मिलेंगे, मिक्स क्वेश्चन को सॉल्व करवाया जाएगा। आपको nutrition के भी क्वेश्चन ऐड होंगे उसमें। जितनी क्लास अभी तो संडे तक दो क्लास हमारी कंप्लीट हो जाएगी, तो दो क्लास आपको दोनों क्लास से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। और TEXTILE में जितने क्लास हम पढ़े हैं वहाँ से क्वेश्चन बनाया जाएगा और home management से भी क्वेश्चन आएगा। तो तीनों पार्ट से क्वेश्चन ऐड किया जाएगा। आपको जितना पढ़ाया गया वहाँ से आप अच्छे से पढ़ के आइएगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कार्बोहाइड्रेट। आज हम कार्बोहाइड्रेट को अच्छे से देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, इसे कितने भागों में बांटा गया है, यहाँ से हमें क्या-क्या मिलता है, कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है। तो 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा हमें मिलती है, ये हम कल ही दे, कल देखे थे, लेकिन आज भी हम देखेंगे मेन मेन पॉइंट को, क्या-क्या पॉइंट है इसमें। पहले तो हम कार्बोहाइड्रेट कहाँ से बनता है इसको देखेंगे, इसकी प्रक्रिया क्या है इसको देखेंगे। तो अब हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट का जो सामान्य सूत्र है वो क्या है, पहले हम देख लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र पूछा जाता है, ये एग्जाम टाइम में क्वेश्चन आया है कई बार। तो जो कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र होता है वो क्या होता है, सी सामान्य सूत्र। ये किसका कार्बोहाइड्रेट लिखा हुआ है एग्जाम टाइम में, या फिर कार्बोज, दोनों एक ही है, कार्बोज।
आप लोगों को क्लास अच्छी लग रही है ना? आप लोगों के कमेंट को देखकर ही मैं, मेरे को पता चल गया कि आप लोगों को nutrition की मतलब जितनी भी क्लास है आप लोगों को बहुत अच्छी लग रही है। तो आप लोग शेयर भी करिए भाई। कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र क्या है? सी एच टू ओ। क्या है इसका सामान्य सूत्र? सी एच टू ओ। अभी हम सिर्फ सूत्र देख रहे हैं, अभी इसके संगठन में देखेंगे कि क्या क्या कितना कितना है। अब हम कुछ बात कर लेते हैं, कुछ मेन पॉइंट पर बात कर लेते हैं। जो कार्बोहाइड्रेट है ये भारत में ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है, सबसे प्रमुख स्रोत है। हम, हम भारतीय क्या करते हैं, जो कार्बोहाइड्रेट है हमारे लिए ये क्या है, ऊर्जा का सबसे मेन स्रोत है, सबसे बड़ा स्रोत है। अगर एग्जाम टाइम में क्वेश्चन पूछा जाए कि ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत किसे माना जाता है, ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत किसे माना जाता है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, तो हम क्या लिखेंगे वहाँ पे, कार्बोहाइड्रेट आंसर में देंगे। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि जो वसा है, जो फैट है, ये भी क्या है, ये भी ऊर्जा का स्रोत है। इसमें सबसे ज़्यादा कैलोरी किसमें मिलती है, 9.2 किलो कैलोरी हमें मिलती है फैट से, जबकि कार्बोहाइड्रेट से हमें कितने कैलोरी मिलती है, टू फोर पॉइंट टू किलो कैलोरी ऊर्जा हमें मिलती है। लेकिन भारत में जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है ऊर्जा के लिए वो क्या है, मेन स्रोत क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। क्यों है? क्योंकि जो कार्बोहाइड्रेट है ये सस्ता है, इसको सब लोग यूज कर सकते हैं, सामान्य लोग भी यूज कर सकते हैं, गरीब लोग भी इसको यूज कर सकते हैं। इसीलिए जो परिश्रम करते हैं, जो मजदूरी करते हैं दिन भर, उन, उन लोगों के भोजन में तो 80 से लेकर 90 परसेंट, 80 से 90 परसेंट क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट ही यूज किया जाता है। क्योंकि वो फैट उनके लिए उनके बजट के हिसाब से नहीं होता है, फैट बहुत महंगा होता है, तो वो अपनी जो ऊर्जा की आवश्यकता है वो किससे पूरा करते हैं, कार्बोहाइड्रेट से पूरा करते हैं। इसीलिए ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत, सबसे प्रमुख स्रोत किसे माना जाता है, कार्बोहाइड्रेट को। और यहाँ से कितने कैलोरी ऊर्जा मिलती है, तो हमें 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। क्लियर हो गया सबका? जो कार्बोहाइड्रेट है ये क्या है, मेन स्रोत है ऊर्जा का। ऊर्जा का मेन स्रोत किसे माना जाता है, तो ऊर्जा का जो मेन स्रोत है वो है कार्बोज। क्यों माना जाता है, इसका रीज़न भी आप लोगों को मैंने बता दिया कि जो कार्बोज है ये सबकी पहुंच में है, बट वहीं पर जो फैट है वो महंगा है, कॉस्टली है। जो सामान्य लोग, जो पारिश्रमिक लोग हैं, जो डेली मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, उनका बजट इतना ज़्यादा नहीं होता कि वो क्या करें, वसा या फैट को अपने डेली रूटीन में, डेली आहार में वो शामिल कर सके। इसीलिए जो ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है भारत में, जहाँ से सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त किया जाता है वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। अभी हमने कल देखा था यहाँ से कितने परसेंट तक ऊर्जा प्राप्त किया जाता है, ये हमारे भोजन में कितने परसेंट यूज किया जाता है, ये हमने मैंने कल बताया था आप लोगों को। पोषक तत्व और अनुपात में मैंने बताया था कि जो कार्बोज है वहाँ से 60 से लेकर 70 परसेंट तक यूज किया जाता है। हमारे भोजन में जो इसका परसेंटेज है वो कितना है, 60 से लेकर 70 परसेंट यूज किया जाता है। लेकिन जो मजदूरी मजदूरी करते हैं, जो मजदूर लोग होते हैं, बहुत ज़्यादा गरीब लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, उनके भोजन में 80 से 90 परसेंट क्या होता है, वो कार्बोज ही होता है, कार्बोहाइड्रेट ही होता है। और हमें ये प्राप्त कहाँ से होता है, तो गेहूँ, चावल, जौ, मक्का, ये सब क्या है, गुड़, चीनी, गन्ना, ये सब क्या है, यहाँ सब चीज़ों से हमें क्या मिलता है, इन सब चीज़ों से हमें क्या मिलता है, कार्बोज मिलता है। कार्बोहाइड्रेट के स्रोत जितने भी मीठे चीज़, मीठा है, जितने भी मीठी चीज़ है, अनाज है, वहाँ से हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है। ये कुछ पॉइंट हैं। अब हम देखेंगे कि ये हमें कहाँ से मिलता है। कार्बोहाइड्रेट जो है वो ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत तो है, लेकिन ये हमें मिलता कहाँ से है। कार्बोहाइड्रेट क्या है, कार्बोहाइड्रेट क्या है, ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है, ऊर्जा का मेन स्रोत है या सबसे बड़ा स्रोत है। लेकिन ये हमें मिलता कहाँ से है, तो ये हमें वनस्पति जगत से मिलता है। ये हमें कहाँ से मिलता है, वनस्पति जगत से मिलता है। जैसे क्या हुआ, कहाँ से मिलेगा हमें, जौ, गेहूं, चावल, गन्ना, शकरकंद, जमीकंद, गुड़, चीनी, ये सब क्या है, ये सब है इसके स्रोत। पॉइंट क्लियर हुआ कि कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का मेन स्रोत है, ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है। और ये हमें कहाँ से मिलता है, वनस्पति जगत से मिलता है, जिसमें क्या आता है, गेहूं, जौ, चावल, गन्ना, जमीकंद, शकरकंद, गुड़, चीनी, ये सब क्या है, यहाँ से हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है। ये है कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। अब हम क्या देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट का संगठन देखते हैं कि इसके संगठन में कौन-कौन सी चीज़ें आ रही हैं। अब हम क्या देखेंगे, संगठन। संगठन क्या है इसका, तो C plus H plus O। C से क्या होगा, C से होगा carbon, carbon plus hydrogen plus oxygen. ये क्या है, ये है संगठन।
कार्बोहाइड्रेट का या कार्बोज का संगठन क्या है, क्या किन किन चीज़ों से ये बना है? तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किससे किससे मिलकर बना है? C plus H plus O। और इसका जो सामान्य सूत्र है वो क्या है? C S two O. कार्बोज का सामान्य सूत्र क्या है? सी एस टू ओ है। और इसका संगठन आप लोग नोट करते हुए चलिए, मैं इसको कितनी बार, मैं दो दो बार रिपीट करते हुए चलूँगी इन सब पॉइंट को, क्योंकि ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और आप लोग ध्यान से देखिएगा। संगठन क्या है? कार्बोज के संगठन में कौन कौन सी चीज़ें हैं? तो C plus H plus O है, C से कार्बन, S से हाइड्रोजन और O से ऑक्सीजन है। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो अनुपात है वो कितना है कार्बोज में, और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का कितना अनुपात है ये पूछा जाता है क्वेश्चन में। एग्जाम टाइम में यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं? तो पूछा जाता है कि कार्बोज में, कार्बोहाइड्रेट में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कितने अनुपात में होते हैं, इसका अनुपात कितना होता है? तो हम क्या बताएंगे, टू अनुपात वन में होते हैं। और यही अनुपात जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात है ये किस में होता है? जल में भी होता है, ध्यान रखिएगा आप लोग। और यही अनुपात हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का यही अनुपात किस में होता है? जल में होता है। टू पॉइंट टू अनुपाते वन, दो अनुपाते एक किस में होता है? जल में होता है। और यही अनुपात हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का किस में होता है? कार्बोज में होता है। एग्जाम टाइम में क्वेश्चन पूछा जाए कि कार्बोहाइड्रेट में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कितने अनुपात में रहते हैं, तो हम क्या बताएंगे, इनका अनुपात 2.1 है। और यही अनुपात जो, जो है वो किस में है? जल में भी है। दो अनुपाते एक किस में है? जल में है। क्लियर हो गया ये पॉइंट। संगठन में हम देख रहे हैं जो कार्बोहाइड्रेट का संगठन है carbon plus hydrogen plus oxygen को मिलाकर बना है ये। और इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात पूछा जाए तो हम क्या बताएंगे, दो अनुपात एक होता है। और यही अनुपात का हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जल में भी दो अनुपात एक होता है। और इसका जो सामान्य सूत्र है वो क्या है, सी एस टू ओ है। ये पॉइंट एकदम अच्छे से क्लियर हो गया आप लोगों का। अब हम देखेंगे कि कार्बोज बनने की विधि कैसी होती है। जो कार्बोहाइड्रेट बनता है ये बनता कहाँ से है, हमने देख लिया स्टार्टिंग में ही जो कार्बोहाइड्रेट है ये हमें कहाँ से मिलता है, ये हमें वनस्पति से मिलता है। वनस्पतियों से हमें ही मिलता क्या है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है। अगर एग्जाम टाइम में ऐसा क्वेश्चन बन जाए कि जो कार्बोहाइड्रेट है ये हमें किस जगत से मिलता है, प्राणी से, प्रोटीन या फिर कुछ भी दे दिया जाए और वहाँ पे एक दे दिया जाए वनस्पति, तो हम किस पर टिक लगाएंगे? वनस्पतियों से ही हमें कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति होती है। अब हम क्या देखेंगे, अब जो हम पॉइंट देखने जा रहे हैं वो क्या है, कार्बोहाइड्रेट वनस्पतियों द्वारा कैसे बनाया जाता है, इसकी विधि को हम देखेंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब हम क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे कार्बोहाइड्रेट बनाने की विधि। कार्बोज बनने की बनने की विधि कि कार्बोज कैसे बनता है और ये कहाँ पर स्टोर होता है और कैसे हमारी बॉडी में आ जाता है, हमें मिल जाता है। क्या मिल जाता है? कार्बोज या कार्बोहाइड्रेट। जो कार्बोज है इस ये किसके किस क्रिया के द्वारा बनता है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा बनता है। जो पौधे की पत्तियां होती हैं क्या करती हैं, जो पौधे की पत्तियां होती हैं, ये हो गई पत्ती। जो पौधे की पत्तियां होती हैं वो पृथ्वी से, जमीन से क्या लेती हैं, जमीन से जल लेती हैं, जमीन से जल लेती हैं और क्या करती हैं ये, ये हमारा हम जो हम ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ सूर्य की किरणों किरणों के साथ या सूर्य के प्रकाश के साथ क्या करती हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करती हैं। कैसे करती हैं? जब ये पत्तियां होती हैं, ये पत्तियां क्या करती हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करती हैं। प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण को इंग्लिश में क्या कहते हैं, फोटोसिंथेसिस कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण के क्या कहते हैं इंग्लिश में, फोटोसिंथेसिस कहते हैं। जो पौधे की पत्तियां होती हैं ये सूर्य के प्रकाश में क्या करती हैं, सूर्य के प्रकाश में, सूर्य के प्रकाश में पृथ्वी द्वारा ये जल लेती हैं और क्या लेती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, कार्बन डाइऑक्साइड और सूर्य के प्रकाश को मिलाकर, सूर्य के प्रकाश से मिलकर जो क्रिया होती है वो क्या कहलाती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहलाती है। और इसी क्रिया के बाद क्या होता है, कार्बन कार्बोज का निर्माण होता है, कार्बोज बन जाता है। और कार्बोज जब बन जाता है तो ये स्टोर कहाँ पर रहता है, पेड़ की जो पौधे होते हैं उनके तनों में, पौधों के तने में, पत्ती में, फूल में और फल में। ये कहाँ कहाँ स्टोर हो जाते हैं? पौधों के तने में, पत्ती में, फूल में और फल में ये स्टोर हो जाते हैं। जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया आप लोगों ने कई बार रिपीटेड फॉर्म में पढ़ा होगा। हम सिक्स या फाइव क्लास से ही पढ़ते आते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कैसे होती है। सूर्य के प्रकाश में जो पेड़ हैं, जो पौधे हैं, उन पृथ्वी से क्या लेते हैं? जल लेते हैं, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। फिर क्या होता है, प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में वो एक क्रिया करते हैं, उस क्रिया को क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहते हैं। इस क्रिया के फलस्वरूप जो उन्हें प्राप्त होता है वो क्या होता है? कार्बोज होता है। और कार्बोज का स्टोर कहाँ पे रहता है? पौधों में या पेड़ में कहाँ पर स्टोर होता है? उनके तनों में, पत्तियों में, फल में और फूल में। यही कारण है कि जब क्या होता है, जब जब कभी बादल रहते हैं, धूप नहीं निकलती है, तब इनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती है, फोटोसिंथेसिस की क्रिया नहीं हो पाती है, तब क्या करते हैं, जो इनके पत्तियों में, तने में, फल में, फ्रूट में जो स्टोर रहते हैं, वहीं से ये अपना भोजन बनाते हैं। ये समझ में आ गया प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कैसे होती है। पृथ्वी से जल लेते हैं और क्या लेते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। सूर्य की प्रकाश की रोशनी में जो क्रिया होती है वही क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहलाती है। उसके बाद जो बनता है, उस क्रिया के फलस्वरूप जो बनता है वो क्या होता है? कार्बोज होता है। और कार्बोज कहाँ पर स्टोर रहता है? पौधों के तनों में, पत्तियों में, फूल में, फल में, बीज में, हर जगह वो स्टोर रहता है। और जो पत्तियां हैं इनका जो हरा कलर होता है वो किस कारण होता है? हरा रंग किस कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण होता है। क्लोरोफिल के कारण जो पत्तियां हैं उनका कलर कैसा होता है? हरा होता है। ये आ गया समझ में सबको, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कैसे होती है, ये आ गया समझ में। और कहाँ पे ये स्टोर रहता है ये भी आ गया होगा समझ में। अब क्या होता है, जब हम पौधों से जब कोई पत्ती खाते हैं, किसी चीज़ का तना खाते हैं, हम फूल खाते हैं, फल खाते हैं, तो ये क्या होता है, हमारी बॉडी में चला जाता है। हमारी बॉडी में जब जाता है तो वहाँ पर ज्वलन की प्रक्रिया होती है, वो पचता है। पचने के बाद क्या होता है, हमारी बॉडी को ऊर्जा मिलती है। ऊर्जा मिलने के बाद क्या होता है, हम क्रियाशील हो जाते हैं, हम काम करने लगते हैं। अभी हम दो दिन खाना, एक दिन खाना ना खाएं तो हमें कैसा लगता है कि जैसे लगता है हमारे अंदर ऊर्जा ही नहीं है, हम एनर्जेटिक ही नहीं है, हम कोई कार्य करने के लायक ही नहीं है। तो क्या होता है, जब हम पौधों से कोई चीज़ पत्ती खाते हैं, हम पालक वगैरह की पत्ती, तना सब कुछ खा जाते हैं, हम फल खा लेते हैं, फूल खा लेते हैं, वहाँ से कार्बोज, कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी में जाता है। फिर क्या होता है, इसको मैं लिख के बता दूं आप लोगों को। जब हम कार्बोज खाते हैं, पत्ती खाते हैं, फल फूल तना कुछ भी खाते हैं, तब क्या होता है, हमारी बॉडी में जाता है। बॉडी में क्या जाता है, कार्बोहाइड्रेट जाता है। कार्बोहाईड्रेड, कार्बोहाईड्रेड हमारी बॉडी में जाता है। फिर क्या होता है, वहाँ पर ज्वलन की प्रक्रिया होती है। ज्वलन प्रक्रिया में क्या होता है, खाना पचता है हमारी बॉडी में, ज्वलन की प्रक्रिया होती है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हमें ऊर्जा मिलती है। ऊर्जा मिलने के बाद हम क्या करते हैं, क्रियाशील हो जाते हैं, हम कार्य को करने लगते हैं, हम क्रियाशील हो जाते हैं। ये है कुछ पॉइंट। जब हम कोई भी चीज़ कार्बोज, कार्बोहाइड्रेट जब हम खाते हैं हमारी बॉडी में जाता है, फिर ज्वलन की प्रक्रिया होती है, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर लेते हैं, अ, कार्बन डाइऑक्साइड सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते हैं, ऑक्सीजन अंदर लेते हैं। उसी प्रक्रिया के दौरान हमारा भोजन पचता है। भोजन पचने के बाद क्या होता है, हमारी बॉडी को ऊर्जा मिलती है, हमारी बॉडी एनर्जेटिक हो जाती है, कार्य करने की क्षमता आ जाती है हमारी बॉडी में। फिर क्या करते हैं, हम कार्य को करने लगते हैं। ये थे कुछ पॉइंट, ये क्लियर हो गया आपको। अब हम मेन देखेंगे, जो मेन पॉइंट है वो देखेंगे। यहाँ तक ये समझने का पॉइंट था, इसीलिए हमने इसको समझाया आप लोगों को। अब क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे कार्बोहाइड्रेट के प्रकार। अब क्या देखेंगे, कार्बोहाइड्रेट के प्रकार या कार्बोज को के प्रकार। कार्बोज के प्रकार। कार्बोहाइड्रेट या कार्बोज को तीन भागों में बांटा गया है। पहला क्या है, मोनो, दूसरा है डाई और तीसरा क्या है, पॉलीसेकेराइड। पहला क्या है, मोनोसेकेराइड। पहला क्या है, मोनोसेकेराइड, दूसरा है डाइसेकेराइड और तीसरा क्या है, पॉलीसेकेराइड। कार्बोज के प्रकार, कार्बोहाइड्रेट के प्रकार हम देख रहे हैं। पहला क्या है, पहला है हमारा मोनोसेकेराइड, दूसरा है डाइसेकेराइड और तीसरा क्या है, पॉलीसेकेराइड। जो मोनोसेकेराइड होता है, मोनो मीन्स होता है एक, मोनो मीन्स क्या होता है, एक या सिंपल। इसमें क्या होता है, जो कार्बन के अणु होते हैं वो एक अणु होते हैं, इसीलिए इसे सिंपल कहा गया है, सिंपल या फिर मोनो। ये क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो कार्बन के अणु होते हैं वो एक होते हैं, ये सिंपल हो जाता है। इसको खाने के बाद हमारी बॉडी में तुरंत के तुरंत एनर्जी हमें मिलने लगती है, इसीलिए ये क्या कहलाता है, मोनोसेकेराइड। एक अणु होते हैं, इसमें कार्बन के एक अणु होते हैं या फिर शर्करा के एक अणु होते हैं, सरल शर्करा के एक अणु होते हैं। आपको एग्जाम टाइम में क्या देखना है, अगर कार्बन के अणु मिल जाएं या फिर सरल शर्करा के अणु मिल जाएं तो दोनों को एक मानेंगे। इसमें क्या होता है, कार्बन के कार्बन के एक अणु होते हैं या फिर सरल शर्करा के, इसमें सरल शर्करा भी इसे कहते हैं, इसे सिंपल भी कहते हैं, सरल शर्करा का एक अणु। किसी किसी बुक में आपको ये देखने को मिल जाएगा कि इसे सरल शर्करा भी कहते हैं, सरल शर्करा का एक अणु या फिर कार्बन का एक अणु। इसको और किस नाम से जानते हैं, इसे सिंपल भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, सिंपल मोनोसेकेराइड या फिर सिंपल शुगर। इसमें क्या होते हैं, कार्बन के एक अणु होते हैं, सरल शर्करा के एक अणु होते हैं। कुछ भी लिखा मिल जाए हमें, सरल शर्करा लिखा मिल जाए या फिर कार्बन के अणु लिखा मिल जाए तो हम एक ही समझेंगे। डाइसेकेराइड क्या होता है, डाइसेकेराइड में जो कार्बन है उसके दो अणु होते हैं। इसमें क्या होता है, कार्बन के कार्बन के दो अणु होते हैं। पॉलीसेकेराइड क्या होता है, पॉलीसेकेराइड में एक से अधिक और लाखों अणु होते हैं। इसमें क्या होता है, जो पॉलीसेकेराइड है इसमें एक से अधिक अणु हो सकते हैं और लाखों की संख्या में, करोड़ों की संख्या में हो सकते हैं। पॉलीसेकेराइड में क्या होता है, कार्बन के कार्बन के एक से अधिक अणु, एक से अधिक अणु और कितनी संख्या में हो सकते हैं, ये लाखों की संख्या में हो सकते हैं, लाखों की संख्या में। क्लियर हो गया ये क्या है, मोनोसेकेराइड या सिंपल शर्करा है। सिंपल कार्बोज क्या होता है, इसमें जो कार्बन है उसके एक अणु होते हैं। डाइसेकेराइड क्या होता है, इसमें कार्बन के दो अणु होते हैं। पॉलीसेकेराइड क्या होता है, कार्बन के एक से अधिक अणु होते हैं और लाखों अणु या करोड़ों अणु तक चले जाते हैं। अब हम देखेंगे कुछ और पॉइंट। जो मोनोसेकेराइड है ये क्या है, मोनोसेकेराइड जैसे ही हम ग्रहण करते हैं वो हमारी पूरी बॉडी में चली जाती है। ये इसको टाइम नहीं लगता है, इसको खाने के बाद हमारी बॉडी तुरंत ही एनर्जी मिलती है हमारी बॉडी को और, और हम क्या करते हैं, कार्य करना शुरू कर देते हैं। डाइसेकेराइड क्या होता है, डाइसेकेराइड में क्या है, कार्बन के दो अणु होते हैं। तो क्या होगा, जब हम कोई डाइसेकेराइड के फॉर्म में कार्बोज या कार्बोहाइड्रेट ग्रहण करेंगे तो वो क्या होगा, पहले वो पॉली में टूटेगा। पहले वो किसमें टूटेगा? पहले वो मोनोसेकेराइड में टूटेगा। अगर हम कोई भी डाइसेकेराइड, अभी हम पढ़ेंगे इसमें कौन-कौन से आते हैं, पहले कुछ पॉइंट को क्लियर करना ज़रूरी है। डाइसेकेराइड क्या होता है? इसमें कार्बन के दो अणु होते हैं। दो अणु होने की वजह से अगर हम डाइसेकेराइड वाला कार्बोहाइड्रेट यूज करते हैं, खाते हैं, तो क्या होगा? पहले वो टूटेगा मोनोसेकेराइड में, तब हमारी बॉडी उसे एब्जॉर्ब करेगी, उसे सोखेगी, उससे हमें ऊर्जा मिलेगी। ये क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं पॉलीसेकेराइड में। पॉलीसेकेराइड में हमने क्या देखा? कार्बन के एक से अधिक अणु और लाखों करोड़ों अणुओं तक चले जाते हैं। इसमें क्या होता है? पहले पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड शर्करा या फिर कार्बोज हम ग्रहण करेंगे तो वो क्या होगा? पहले टूटेगा डाई में। पॉलीसेकेराइड किसमें टूटेगा? पहले डाई में टूटेगा, डाई के फॉर्म में आएगा। फिर क्या होगा? डाई के फॉर्म से फिर टूटेगा किसमें? मोनो में आएगा। कहने का मतलब मेरा ये है कि हमारी जो बॉडी है वो एब्जॉर्ब किसे करती है? तो मोनोसेकेराइड के फॉर्म में जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं वही हमारी बॉडी तुरंत ले लेती है और हमें ऊर्जा मिल जाती है। उसके अलावा अगर हम डाइसेकेराइड को खाएंगे तो वो पहले किस में टूटेगा? मोनो में टूटेगा। और अगर हम पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट को खाएंगे तो वो किस में टूटेगा? पहले डाई में टूटेगा, डाई के बाद फिर मोनो में टूटेगा, तब हमें जाके ऊर्जा मिलेगी, तब कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी में पचेगा। क्लियर हो गया आप सबका? अब हम आगे बढ़ते हैं, नहीं तो इसी में अटक जाएंगे हम लोग। I hope कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अगला पॉइंट हम देखते हैं कि अब हम देखेंगे इसमें क्या-क्या आता है, क्या-क्या हमें पढ़ना है इसके अंतर्गत। और अगर जो चीज़ आपको इसमें से नहीं समझ में आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। अगले दिन जो क्लास होगी उसमें आप, आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी उसको हम सॉल्व करा देंगे यहाँ पर। अब हम क्या देखेंगे, इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है, क्या-क्या हमें देखना है, इसको देखेंगे। हम मोनो में क्या-क्या देखेंगे, मोनो के अंतर्गत क्या-क्या आता है, ग्लूकोज, ग्लूकोज आता है, और दूसरा क्या आता है, फ्रक्टोज, फ्रक्टोज, और तीसरा नंबर क्या आता है, लैक्टोज। तीसरा नंबर क्या आता है, ग्लैक्टोज। एक एक पॉइंट को आप लोगों को कंप्लीट करवाते हुए मैं चल रही हूँ। मोनोसेकेराइड में हमें क्या-क्या देखना है, ग्लूकोज देखना है, फ्रक्टोज देखना है, और क्या देखना है, ग्लैक्टोज देखना है। अब हम आ जाते हैं डाई में। डाइसेकेराइड में क्या-क्या आएंगे, डाई में आता है हमारा सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज। सुक्रोज, माल्टोज और क्या आता है? लैक्टोज। क्या क्या आता है डाई में? सुक्रोज आता है, माल्टोज आता है और क्या आता है? लैक्टोज आता है। अब हम देखेंगे पॉली में क्या क्या आता है। स्टार्च आता है पॉली में, स्टार्च हो गया, डेक्स डेक्सट्रीन हो गया, क्या हो गया? डेक्सट्रीन हो गया, ग्लाइकोजन, सेलुलोज और पैक्टिन। ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन, सेलुलोज और क्या देखना हमें? पैक्टिन। क्लियर हो गया। हमें मोनोसेकेराइड में क्या क्या पढ़ना है? ग्लूकोज पढ़ना है, फ्रक्टोज पढ़ना है और ग्लैक्टोज पढ़ना है। डाई में हमें क्या क्या पढ़ना है? सुक्रोज पढ़ना है, माल्टोज पढ़ना है और लैक्टोज पढ़ना है। इस और क्या पढ़ना है? पॉली में हमें क्या पढ़ना है? स्टार्च, डेक्सट्रिन, ग्लाइकोजन, सेलुलोज और पैक्टिन। हमें इतना, इतने पॉइंट को हमें देखना है। तो आई होप आज हम कितना कंप्लीट कर पाते हैं। मुझे जहाँ तक लग रहा है आज हम केवल क्या कंप्लीट कर पाएंगे, मोनोसेकेराइड को आज हम कंप्लीट कर लेंगे। ग्लूकोज, फ्रक्टोज और ग्लैक्टोज को आज हम अच्छे से पूरे डीप लेवल में जाकर पढ़ेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं मोनोसेकेराइड सिंपल शर्करा को। मैं इसको मिटा दूं अब। अब हम क्या देखेंगे, मोनोसेकेराइड सिंपल शर्करा को देखेंगे। इसमें तीन को पढ़ना है हमें, ग्लैक ग्लूकोज को, फ्रक्टोज को और ग्लैक्टोज को हमें पढ़ना है। पहले क्या हम देखेंगे, मोनो मोनोसेकेराइड। पहले हम कौन सा देख रहे हैं, तो जो कार्बोहाइड्रेट है उसका पहला प्रकार देख रहे हैं हम मोनोसेकेराइड। मोनोसेकेराइड में पहले हम क्या देखेंगे, मोनोसेकेराइड को क्या कहते हैं हमने देख लिया। अब मोनो में क्या आता है, पहले ग्लूकोज को हम देखेंगे। जो मोनो में पहला आता है वो क्या है, ग्लूकोज। ग्लूकोज का सूत्र किसको किसको याद है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर।
ग्लूकोज का सूत्र क्या है? ये है C six H twelve O six. ये तो सबको रटा होगा, C six H twelve O six. Glucose का सूत्र क्या है? C six H twelve O six. ये क्या है? ये है ग्लूकोज का सूत्र। ग्लूकोज का सूत्र पूछा जाता है, कार्बोज का सूत्र पूछा जाता है। कार्बोज का सूत्र क्या था? सामान्य सूत्र C six C S two O. और ग्लूकोज का क्या है? C six H twelve O six है। अब हम देखेंगे कि ग्लूकोज को किस किस नाम से जाना जाता है, ग्लूकोज को कितने नामों से जाना जाता है और इसमें क्या क्वालिटी होती है। ग्लूकोज को पहले तो ब्लड शुगर कहा जाता है। ग्लूकोज का नाम ब्लड शुगर, एग्जाम टाइम में ब्लड शुगर पूछा जाए, ग्लूकोज पूछा जाए, या फिर current carbohydrate coin of body पूछा जाए, क्या पूछा जाए? करंट। अभी क्या हम देख रहे हैं? ग्लूकोज के नए नए नाम को देख रहे हैं। Current carbohydrate, current carbohydrate coin of body, glucose, blood sugar, current carbohydrate, current carbohydrate coin of body पूछा जाए, या फिर इसे क्या कहते हैं? अंगूर की शर्करा, अंगूर की शर्करा। कितने नाम है भाई इसके, इस ये तो ढेर सारा नाम लेके बैठ गया है। कार्न शुगर, इसे क्या कहते हैं? डेक्सट्रोज कहते हैं, डेक्सट्रोज। डेक्सट्रोज को क्या कहते हैं? Corn sugar. कंफ्यूज नहीं होना है किसी को। अब हम एक बार शुरू से देख लेते हैं कि इसका नाम क्या है। ग्लूकोज का क्या नाम है? ब्लड शुगर भी कहते हैं इसे, current carbohydrate coin of body कहते हैं, अंगूर की शर्करा कहते हैं, डेक्सट्रोज कहते हैं, कार्न शुगर कहते हैं। अब ब्लड शुगर क्यों कहते हैं इसे, इसका भी तो कुछ रीजन होगा कि इसे ब्लड शुगर क्यों कहते हैं। ऐसे तो किसी का नाम नहीं पड़ जाता ना। तो ब्लड शुगर कहने के पीछे भी एक रीज़न है। जब भी हमें क्या होती है, ऊर्जा की कमी महसूस होती है, तो हम क्या करते हैं, ग्लूकोज का दो से तीन चम्मच घोलकर पी जाते हैं, या फिर ग्लूकोज का बॉटल हमें लग जाता है और वो हमारी बॉडी में तुरंत ही क्या हो जाता है, सोख लिया जाता है, हमारे रक्त के द्वारा सोख लिया जाता है।
इससे क्या होता है, तुरंत ही हमें एनर्जी मिल जाती है। जो क्या है, ग्लूकोज है, इसे ब्लड शुगर इसीलिए कहते हैं कि ये तुरंत ही हमारे, जैसे हम ग्लूकोज को खाते हैं, ग्लूकोज की बॉटल हमारे हमें चढ़ती है तो हमें क्या करते हैं कि वो हमारी बॉडी में जाकर तुरंत ही एब्जॉर्ब हो जाता है और हमें तुरंत क्या करने लगता है, ऊर्जा देने लगता है, कार्य करने की ताकत हमारे अंदर आने लगती है तुरंत ही। इसीलिए इसे क्या कहते हैं, ब्लड शुगर कहते हैं। वहीं पर अगर हम दूसरा कुछ खाते हैं तो वो पहले किस में टूटेगा, फिर किस में टूटेगा, तब जाके वो हमारे रक्त में आएगा, फिर हमें उससे ऊर्जा मिलेगी। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, जैसे ही हम ग्लूकोज खाएं वो हमारी बॉडी में गया, हमारे रक्त में वो घुल जाता है, तुरंत ही हमें ऊर्जा मिलने लगती है। ये इसीलिए इसका नाम क्यों पड़ा है, इसीलिए इसे ब्लड शुगर कहते हैं। इसे करंट कार्बोहाइड्रेट क्वाइना बॉडी भी इसीलिए कहा जाता है, इसे अंगूर की शर्करा कहा जाता है, इसे डेक्सट्रोज कहा जाता है, कॉर्न शुगर भी कहा जाता है इसे। इतने नाम हो गए, यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। किसी भी नाम से एग्जाम टाइम में पूछा जाए तो हम तुरंत फटाक से जान जाएंगे कि क्या है, ये ग्लूकोज है। और ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या है, C six H twelve O six है। अब हम इसके पॉइंट को देखते हैं, ये तो नाम हो गया, अब हम इसके अंतर्गत क्या-क्या आता है इसको देखेंगे। अभी इसी में हम देख रहे हैं Home science केवल कहने का Home science है। कितने आ, कितने लोग हैं बहुत आराम से बोल देते हैं कि Home science ही तो पढ़ रही है, क्या है इसमें खाना बनाना वगैरह है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें दुनिया भर की जितनी चीज़ें हैं सारी की सारी चीज़ें आ गई हैं। किसमें, तो हमारे Home science में। Home science बहुत ही बड़ा, बहुत ही विशाल सिलेबस है, ये आप लोगों को पता होगा, जो पढ़ रहे हैं उनको तो अच्छे से पता होगा। अगला पॉइंट हम क्या देखते हैं, अब इसके बारे में हम देखेंगे। ग्लूकोज ही रक्त द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। क्या होता है, मैंने बताया कि ग्लूकोज क्या होता है, हमारे रक्त द्वारा तुरंत ही अवशोषित कर लिया जाता है। एग्जाम टाइम में क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सा ऐसा कार्बोज है, कार्बोहाइड्रेट है कि जो कि तुरंत ही हमारे रक्त द्वारा सोख लिया जाता है, अवशोषित कर लिया जाता है, तो हम किसका नाम लेंगे, ग्लूकोज का। ग्लूकोज क्या होता है, ये हमारे रक्त द्वारा तुरंत ही सोख लिया जाता है, रक्त द्वारा, रक्त द्वारा सोख लिया जाता है। रक्त द्वारा तुरंत किसे अवशोषित किया जाता है, तो क्या किया जाता है, ग्लूकोज को। और हम क्या देखेंगे, ग्लूकोज की मात्रा पूछी जाती है। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है। ग्लूकोज की मात्रा हमारे रक्त में कितनी होती है, ये कई बार क्वेश्चन रिपीटेड फॉर्म में पूछा गया है। तो ग्लूकोज की मात्रा कितनी होती है हमारे बॉडी में, 80 mg ग्लूकोज की मात्रा, ग्लूकोज की मात्रा रक्त में मैंने उल्टा लिख दिया है, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा आप लोग लिखिएगा। मैंने लिख दिया ग्लूकोज की मात्रा रक्त में कितनी होती है, तो कितनी होती है 80 एम जी प्लस कितनी होती है 80 मिलीग्राम प्रति सौ, कितना होता है प्रति सौ मिलीलीटर होता है, प्रति सौ मिलीलीटर ऑफ ब्लड। क्या होता है, इतना होता है। क्या होता है 80 एम जी प्रति 100 मिलीलीटर ऑफ ब्लड। इसका मीन्स क्या होता है, इसके मीन्स क्या होता है, मैं ये भी बता रही हूँ आप लोगों को कि 100 एम एल खून लेंगे हम, 100 एम एल, 100 एम एल कितना होता है, बहुत ही कम होता है। 100 एम एल ब्लड में कितना होगा ग्लूकोज, तो 80 एम जी ग्लूकोज होगा। कितना होगा, 80 एम जी, 80 मिलीग्राम। 100 एम एल खून में हमारे 100 एम एल ब्लड में कितना होगा, 80 एम जी खून होगा, 80 मिलीग्राम ग्लूकोज होगा। तो 80 मिलीग्राम, 80 एम जी प्लस 80 एम जी प्रति 100 मिलीग्राम ऑफ ब्लड में होता है। और यहाँ से ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, ये चीज़ आप लोग रट लो कि जो ग्लूकोज है हमारे, हमारे ब्लड में ग्लूकोज की कितनी मात्रा होती है, तो हमारे ब्लड में 80 मिली लीटर ब्लड जो होता है उसमें कितना, सॉरी 100 मिलीलीटर जो ब्लड होता है उसमें कितना मिलीग्राम ग्लूकोज होता है, तो 80 मिलीग्राम ग्लूकोज होता है। ये पॉइंट क्लियर हुआ आप लोगों का। अब हम क्या देखेंगे, अगला पॉइंट हम देखेंगे कि जो अगर हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, मान लो कि हमने कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा खा लिया है ग्लूकोज, तो वो क्या होगा, जब हम ग्लूकोज की बहुत ज़्यादा मात्रा हम खा लेंगे, हमारी बॉडी को तो कितना चाहिए, प्रति 100 एम एल खून में हमें ब्लड में, अ, 80 एम जी हमें ग्लूकोज चाहिए। अब अगर इससे ज़्यादा ग्लूकोज हमारी बॉडी में हो गया तो वो स्टोर हो जाता है हमारी बॉडी में, और स्टोर कहाँ पे होता है ये क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पे अगला पॉइंट हम क्या देखेंगे, अगर हमारी बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, अगर हमारी बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो वह क्या करता है, वह हमारी बॉडी में स्टोर हो जाता है। और कहाँ पर स्टोर हो जाता है ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि हमारी बॉडी में ग्लूकोज कहाँ पर स्टोर होता है। तो ग्लूकोज कहाँ पर स्टोर होता है, ग्लूकोज हमारे यकृत में स्टोर होता है और मांसपेशियों में स्टोर होता है। कहाँ होता है, अगर हमारी बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो वह ग्लूकोज वह ग्लूकोज यकृत में यकृत में और मांसपेशियों में मांसपेशियों में स्टोर हो जाता है। क्लियर हो गया? अगर हमारी बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो वो कहाँ पर स्टोर होता है? तो वो हमारे यकृत में यकृत में स्टोर हो जाता है और जो बची खुची ग्लूकोज होता है, बचा खुचा जो ग्लो, ग्लूकोज होता है वो कहाँ पर स्टोर होता है? मांसपेशियों में स्टोर होता है। ये तो क्लियर हो गया। लेकिन अब आप लोग सवाल करोगे कि मैम क्या है कि जो ग्लूकोज है वो स्टोर तो हो जाता है हमारी बॉडी में, यकृत में और मांसपेशियों में, लेकिन वो किस फॉर्म में स्टोर होता है? क्या ग्लूकोज के फॉर्म में स्टोर होता है? नहीं। तो क्या क्वेश्चन आएगा यहाँ पे कि जो ग्लूकोज हमारी बॉडी में स्टोर होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर होता है। किसके रूप में स्टोर होता है? अब मैं यहाँ से मिटा सकती हूँ, आप लोग देख लिए हैं अच्छे से। जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में रूप में स्टोर होता है। क्लियर हो गया? हर पॉइंट आप लोगों का क्लियर हो गया कि अगर हमारी बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो वो हमारी यकृत में और वो हमारे मांसपेशियों में स्टोर होता है। और स्टोर किस फॉर्म में होता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में यकृत में मांसपेशियों में स्टोर हो जाता है। कंप्लीट हो गया। अब हम क्या देखेंगे, अब ये यूज कहाँ पर होता है? ये हमारी बॉडी में स्टोर तो हो गया, क्या स्टोर स्टोर पड़ा रहता है, वो भंडार हो जाएगा क्या? नहीं। जब हम क्या करते हैं, व्रत रखते हैं, यात्रा करते हैं, उस दौरान हम कार्बोहाइड्रेट नहीं ले पाते हैं, हमारी बॉडी को जितनी ऊर्जा की ज़रूरत होती है उतना हम नहीं खा पाते हैं, तब क्या होता है, जो यही स्टोर ग्लाइकोजन है, जो ग्लूकोज ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर है हमारी बॉडी में, यकृत और मांसपेशियों में, वही ग्लाइकोजन ग्लूकोज के रूप में परिवर्तित हो जाता है और पुनः हमारी बॉडी को एनर्जी देने लगता है। क्या समझे आप लोग? क्या समझे? अब हम देखेंगे क्या कि जो हमारी बॉडी में <clears throat> हमारी बॉडी में जो ग्लाइकोजन के रूप में ग्लूकोज एकत्रित है, इकट्ठा है, वो कब यूज होता है? तो जब हम जब हम व्रत यात्रा करते हैं तो जब हम पर्याप्त मात्रा में कार्बोज का यूज नहीं कर पाते हैं, जो ग्लूकोज है उसका यूज नहीं कर पाते हैं, हमारी बॉडी में क्या होती है, ऊर्जा की ज़रूरत होती है, तब क्या होता है, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन ग्लूकोज में टूटकर, ग्लूकोज में परिवर्तित होकर होकर हमें ऊर्जा देता है। कंप्लीट हो गया ये ग्लूकोज। ग्लूकोज ग्लाइकोजन के फॉर्म में हमारी बॉडी में यकृत और मांसपेशियों में एकत्रित रहता है और जब हम व्रत करते हैं, उपवास रखते हैं, यात्रा करते हैं, उस दौरान जब हम उतने जितना हमारी बॉडी को ज़रूरत है उतना हम नहीं खा पाते हैं, तब क्या होता है, हमारी बॉडी में जो ग्लाइकोजन एकत्रित है वो ग्लूकोज के फॉर्म में आकर परिवर्तित होकर हमें ऊर्जा देने का काम करता है। ये हुआ कंप्लीट। अब हम अगला पॉइंट देखते हैं, फ्रक्टोज क्या होता है। ग्लूकोज हो गया कंप्लीट हमारा। अब हम क्या देखेंगे, फ्रक्टोज। फ्रक्टोज कौन सा है, बी वाला है। अभी मोनो देख रहे हैं, कल हम देखेंगे डाई और पॉली को देखेंगे कल। आज हम मोनो को कंप्लीट कर लेते हैं, भले डेढ़ घंटे की क्लास हो जाए या फिर एक घंटे की, जितने भी टाइम की क्लास हो हमारी। फ्रक्टोज क्या होता है, फ्रक्टोज किसे कहते हैं, फलों की शर्करा। फ्रक्टोज का नाम पहले देख लेते हैं हम, जैसे हमने उसका नाम देखा था वैसे हम इसका भी नाम देख लेते हैं। कितने नाम सब लोगों ने इतने इतने नाम रखे हैं अपने। तो फ्रक्टोज क्या है, फ्रक्टोज को किस नाम से जानते हैं हम, फलों की शर्करा, फलों की शर्करा कहते हैं। और इसे क्या कहते हैं, लेब्यूलोज कहते हैं, लेब्यूलोज। कहीं कहीं ये जो लेबुलोज है ना, आपको ऐसा भी देखने को मिल जाएगा। कहीं कहीं ये जो लेबुलोज है इसको ऐसे फॉर्म में भी आप लोगों को लिखा हुआ मिल जाएगा। लेबुलोज मिले, लेबुलोज मिले या फिर लेबुलोज मिले, एक ही है। तो जो फ्रक्टोज है इसे क्या कहते हैं, फ्रूट शुगर कहते हैं, फलों की शर्करा, फलों की शर्करा या फिर फ्रूट शुगर, लेब्यूलोज या फिर लेबुलोज। आपको ये दोनों किसी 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 बुक में लेबुलोज लिखा है और किसी किसी बुक में लेब्यूलोज लिखा है, तो मैंने यहाँ पे दोनों ऐड कर दिया है, कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को। अब हम देखेंगे ये क्या होता है, जो फ्रक्टोज है इसका तो नाम हम देख लिए कि फलों की शर्करा कहते हैं, लेबुलोज कहते हैं, लेबुलोज कहते हैं। अभी हमें मिलती कहाँ से तो कहाँ से है तो हम क्या जानेंगे, फ्रक्टोज से ही हमें पता चल रहा है ये फलों से हमें मिलती है, है कि नहीं। फ्रक्टोज क्या है, ये हमें, ये शर्करा हमें कहाँ से मिलती है, तो फलों से मिलती है। ये फलों से पाई जाने वाली शर्करा है, प्राकृतिक जगत की शर्करा है। और ये क्या होती है, प्राकृतिक जगत में सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है, तो वो होती है फ्रक्टोज। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। अब हम इसके पॉइंट को देख लेते हैं, ये तो नाम क्लियर हो गया। अब हम क्या देखेंगे, जो फ्रक्टोज है ये हमें कहाँ से मिलता है, ये फलों की शर्करा है, फलों की शर्करा। और अगला पॉइंट क्या है, अगर एग्जाम टाइम में क्वेश्चन पूछा जाए कि प्राकृतिक जगत की सबसे मीठी शर्करा कौन सी है, तो हम क्या बताएंगे, फ्रक्टोज को। प्राकृतिक जगत की, प्राकृतिक जगत की सबसे मीठी शर्करा, सबसे मीठी शर्करा कौन सी है, फ्रक्टोज है। प्राकृतिक जगत की सबसे मीठी शर्करा कौन सी है, फ्रक्टोज है। अगला पॉइंट हम देखते हैं, यह ग्लूकोज के समान होता है। जैसे ग्लूकोज हमारी बॉडी में जाकर तुरंत ही हमें एनर्जी देने का काम करता है, वैसे ही क्या होता है, ये फ्रक्टोज भी वैसे ही काम करता है। फ्रक्टोज क्या होता है, ये भी सबसे ज़्यादा स्टोर तो ग्लूकोज ही होता है, लेकिन जो फ्रक्टोज है ये भी ग्लाइकोजन के फॉर्म में, ग्लाइकोजन के रूप में हमारी बॉडी में एकत्रित होता है। ये कैसे होता है, जो फ्रक्टोज है ये भी ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में, रूप में यकृत और मांसपेशियों में, मांसपेशियों में एकत्रित या स्टोर हो जाता है। आप लोग नोट्स बना लो भाई, आप लोग अपने मन से नोट्स बनाओगे तो वो ज़्यादा क्लियर होगा, आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। अब हम क्या देखेंगे, ये क्या है, फ्रक्टोज है। फ्रक्टोज कहाँ से मिलता है, फलों की शर्करा है। ये प्राकृतिक जगत की सबसे मीठी शर्करा है। ग्लाइकोजन के रूप में, मतलब ये भी ग्लाइकोजन जो अगर हम फ्रक्टोज हमारी बॉडी में ज़्यादा हो जाता है तो क्या होगा, ये भी ग्लाइकोजन के रूप में यकृत में और मांसपेशियों में स्टोर हो जाता है। और जब हम व्रत वगैरह रखते हैं, जब हमारी बॉडी को कार्बोहाइड्रेट नहीं मिल पाता है, उस टाइम पे जो स्टोर शर्करा होती है वो क्या होती है, हमारी बॉडी को ऊर्जा देने का काम करती है। ये हो गई। अब हम क्या देखेंगे, अब हम इसका तीसरा पॉइंट देखेंगे जो है ग्लैक्टोज। अब हम क्या देखेंगे, ग्लैक्टोज को देखेंगे।
क्या देखेंगे? सी नंबर में क्या है? ग्लैक्टोज। ग्लैक्टोज क्या होता है? यह प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं पाया जाता है। एकदम पॉइंट टू पॉइंट क्लियर करेंगे। क्या है? जो ग्लैक्टोज है ये ये कहाँ पाया जाता है? तो ये प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं पाया जाता है। एग्जाम टाइम में अगर ऐसा क्वेश्चन बन जाए, आ जाए हमारे सामने कि कौन सी ऐसी शर्करा है जो प्रकृति में नहीं पाई जाती है, तो हम किसका नाम लेंगे? ग्लैक्टोज का। ग्लैक्टोज क्या है? प्रकृति में स्वतंत्र रूप में ये नहीं मिलता है। इसको मैं यहाँ पे ऐड कर देती हूँ, प्रकृति में, प्रकृति में स्वतंत्र रूप से, रूप से नहीं मिलता। तब ये कहाँ पर मिलता है हमें? यह हमारे शरीर के अंदर ही बनता है। ये जो शर्करा है, जो ग्लैक्टोज है, ये कहाँ बनता है? हमारी बॉडी में ही बनता है। यह हमारे, यह हमारी शरीर में, शरीर में बनता है। लैक्टोज क्या है? ये प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं पाया जाता है। यहाँ से दो टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं कि कौन सी ऐसी शर्करा है जो हमारी बॉडी में बनती है, हमारी बॉडी में पैदा होती है, तो हम क्या बताएंगे? लैक्टोज को बताएंगे। या फिर ऐसा पूछा जाए कि प्रकृति कौन सी ऐसी शर्करा है जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं पाई जाती है, तो हम क्या बताएंगे? तब भी हम गैलेक्टोज को बताएंगे। पॉइंट, ये पॉइंट देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। जब ये प्रकृति में नहीं मिलती है, ये हमारी बॉडी में बनती है, तो ये कैसे बनती है इसको हम देख लेंगे। ग्लूकोज प्लस लैक्टोज से मिलकर ये बनती है, ग्लूकोज और लैक्टोज। और लैक्टोज क्या है, ये कैसे बनती है? Glucose, glucose plus lactose, glucose plus lactose से बनती है। और लैक्टोज क्या है? तो ये क्या है? मिल्क शुगर है। ये क्या है? मिल्क शुगर, दूध की शर्करा है। ये दूध की शर्करा, दूध की शर्करा है। ये जो गैलेक्टोज है ये कैसे बनता है? ग्लूकोज प्लस लैक्टोज से बनता है। यह एक ऐसी शर्करा है जो वनस्पति जगत में भी नहीं पाई जाती है। जब वनस्पति प्रकृति जगत में नहीं पाई जाती तो वनस्पति जगत में भी नहीं पाई जाती है। ये ये क्या होता है, जब गैलेक्टोज हम ग्रहण करते हैं, जब क्या होता है दूध वगैरह जब हम लेटते हैं, जब पीते हैं, तो क्या होता है, जो दूध की शर्करा लैक्टोज है, लैक्टोज जब टूटता है तब उससे क्या बनता है, एक ग्लूकोज बनता है। एक ग्लूकोज का अणु, एक ग्लूकोज का अणु, ये कैसे बनता है, एक ग्लूकोज का अणु और क्या, एक एक लैक्टोज के अणु से, लैक्टोज के अणु को मिलाकर क्या बनता है? ग्लैक्टोज। जब लैक्टोज का पाचन होता है तब वहाँ से क्या बनता है? एक ग्लूकोज का अणु बनता है और एक लैक्टोज का अणु बनता है। ये दोनों अणु मिलकर क्या बनाते हैं? ग्लैक्टोज को बनाते हैं। ये क्या है? ये प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं पाया जाता, यह हमारी बॉडी में बनता है। और बॉडी में किन चीज़ों को मिलाकर बनता है? तो ग्लूकोज प्लस लैक्टोज को मिलाकर बनता है। और लैक्टोज क्या है? दूध की शर्करा है। जब दूध की शर्करा का पाचन हमारी बॉडी में होता है तब क्या मिलता है? एक ग्लूकोज के अणु और एक लैक्टोज का अणु बनता है। तो उस अणु को मिलाकर क्या बनते हैं? ग्लैक्टोज बन जाता है। और इससे एक बीमारी भी होती है। अगर हमारी बॉडी में ग्लैक्टोज की मात्रा ज़्यादा हो गई तब क्या होता है? ये कंप्लीट हो गया ग्लैक्टोज। अब हम देखते हैं इसकी अधिकता से कौन सी बीमारी होती है हमारी बॉडी में। क्या देखेंगे अब हम? देखेंगे अगर हमारी बॉडी में ग्लैक्टोज की मात्रा ज़्यादा हो गई तो ग्लैक्टोसीमिया बीमारी हो जाती है। अगर हमारी बॉडी में हमारी बॉडी में ग्लैक्टोज की ग्लैक्टोज की मात्रा ज़्यादा हो गई हो गई तो क्या होता है? तो ग्लैक्टोसीमिया ग्लैक्टोसीमिया नामक बीमारी हो जाती है। क्या है ग्लैक्टोज की? अगर ग्लैक्टोज की हमारी बॉडी में ज़्यादा मात्रा होगी तब क्या होता है? हमारी बॉडी में ग्लैक्टोसीमिया नामक बीमारी हो जाती है। ये थे कुछ पॉइंट, ये थे आज के कुछ पॉइंट। कल हम क्या पढ़ेंगे? डाइसेकेराइड को पढ़ेंगे। कल हम क्या पढ़ेंगे? डाइसेकेराइड। कल का जो हमारा टॉपिक है ये डाइसेकेराइड हम पढ़ेंगे और पॉलीसेकेराइड को पढ़ेंगे। सो थैंक यू, मिलते हैं अगले क्लास में। आप लोग एंजॉय के साथ पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, मेहनत करके पढ़िए। So thank you.